तो हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि suchak जो है ना वह क्या होता है। इस वीडियो को देखने से पहले आप लोगों को मैं बता दूं कि मैं हूं pappu guru और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को देख ही लेते हैं कि आज का जो वीडियो है यह क्या होने वाला है। दोस्तों आज हम जानेंगे suchak। यह suchak kya hai दोस्तों? suchak एक प्रकृति के बारे में सूचना देता है कि कोई भी जो पदार्थ है उसका प्रकृति में वो अम्लीय है या क्षारीय है, ये बतलाता है दोस्तों। वो होता है आपको इंडिकेटर्स, यानी suchak जो होता है इसके नाम से ही पता चल रहा है कि कोई भी पदार्थ का ये बतलाता है ढंग रूप कैसा है कैसा नहीं है। तो दोस्तों चलिए अब देख लेते हैं जो प्राकृतिक सॉरी जो suchak होते हैं वह कितने प्रकार के होते हैं। दोस्तों suchak जो है आपको तीन प्रकार के होते हैं। पहले तो आपको होते हैं प्राकृतिक suchak, तो प्राकृतिक suchak होते हैं पहले, और दूसरे होते हैं दोस्तों आपको क्या, संश्लेषित suchak, और तीसरे होते हैं gandhiya suchak। तो सबसे पहले प्राकृतिक suchak बात कर लेते हैं। तो प्राकृतिक suchak में भी पहला आता है दोस्तों लिटमस पत्र, समझे दोस्तों। तो अब लिटमस पत्र क्या होता है, ये क्या है दोस्तों, लिटमस पत्र आखिर क्या होता है, ये क्या नहीं है, इसको विषय में हम जान लेते हैं। दोस्तों लिटमस पत्र जो है ना एक बैगनी रंग का, बैगनी समझ रहे हैं ना, तो बैगनी रंग का एक suchak है, रंजक है, जो कि वो लाइकेन पौधा से मतलब प्राप्त किया जाता है। लाइकेन पौधा से यह प्राप्त किया जाता है, समझे दोस्त। तो हम इसे मतलब इसको हम लिटमस पत्र को ये बोल सकते हैं कि लिटमस पत्र जो है ये क्या है, एक suchak है जिसका उपयोग suchak की तरह किया जाता है। ओके, इतना तो आपको आया। अगर इतना आ गया फ्रेंड्स तो जल्दी से कमेंट कीजिए कि ये वीडियो आ चुकी है आधा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब लिटमस पत्र के अगर विलयन, लिटमस विलयन में जब अगर मान लेते हैं लिटमस विलयन हम लिए, तो वो थोड़ी जान रहे हैं कि वो अम्ल है या क्षारक है, वो तो एक बैंगनी रंग का रंजक ही है दोस्त। तो अब देख लेते हैं दोस्तों कि लिटमस पत्र जो होते हैं आपको क्या क्या होते हैं, जिसमें एक तो लाल लिटमस पत्र होता है और एक तो नीला लिटमस पत्र होता है। एक तो दोस्तों होता है लाल लिटमस पत्र और एक होता है दोस्तों नीला लिटमस पत्र। ओके, तो अगर दोस्तों लाल लिटमस पत्र को, ठीक है, लाल लिटमस पत्र को अगर दोस्तों हम अम्ल में मिलाएंगे ना, अगर लाल लिटमस पत्र को अगर हम अम्ल में जाके मिलाएंगे ना, तो दोस्तों वो आपको बदल देगा रंग, समझे दोस्त। अगर हम लाल लिटमस पत्र को फ्रेंड्स अगर हम किसी अम्ल में, अम्ल कहने का मतलब खट्टी पदार्थों में दोस्तों अगर उसको हम डाल देंगे ना, तो उसका जो रंग होगा ना वो परावर्तित हो जाएगा, बदल जाएगा दोस्तों। अम्ल में अगर हम डाल देंगे दोस्तों तो जो उसका रंग होगा ना, लाल लिटमस पत्र की बात कर रहे हैं हम, लाल लिटमस पत्र को अगर हम अम्ल में डाल दे दोस्तों तो उसका रंग क्या हो जाता है, आपको चेंज हो जाता है नहीं, आपका जो लाल लिटमस पत्र है ना उसका चेंज नहीं होता है, आपका होता है दोस्तों नीले लिटमस पत्र का। समझें, नीले लिटमस पत्र को अगर हम लाल अम्ल में डालेंगे तो दोस्तों आपको लाल हो जाएगा, लेकिन दोस्तों लाल को डालेंगे ना तो उसका रंग परावर्तित नहीं होगा। आपने जो पीछे सुना वो गलत था, आपको फंसाने के लिए बोला गया था। तो समझे दोस्त कि अम्ल में अगर हम नीले लिटमस पत्र को डालेंगे तो वो लाल हो जाएगा, लेकिन लाल को डालेंगे तो उस पर कोई प्रभावित नहीं, नहीं होगा, उस पर कुछ असर ही नहीं करेगा रंग। अब दोस्तों देख लेते हैं कि क्षारक जो होता है, क्षारक में डालने पर उसका रंग क्या होता है लाल लिटमस पत्र को और नीले लिटमस पत्र को। तो दोस्तों अगर क्षारक में अगर लाल लिटमस पत्र को डालेंगे दोस्तों तो उसका जो रंग है ना वह नीला पड़ जाता है। क्षारक में अगर हम लाल लिटमस पत्र को डालें तो दोस्तों उसका जो रंग है ना आपको नीला हो जाता है। और वही दोस्तों नीले लिटमस पत्र को डालेंगे क्षारक में तो उसका जो रंग है ना जैसा है वैसा ही रह जाएगा। तो फ्रेंड्स इतना दूर तो आपको क्लियर हुआ कि प्राकृतिक सूचक सबसे पहले हमने लिटमस पत्र के बारे में बात की। और दोस्तों हल्दी भी है ना एक, हल्दी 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 भी एक प्राकृतिक सूचक है दोस्त। दोस्तों हल्दी भी क्या है, एक प्राकृतिक सूचक है। कैसे? कभी काल क्या हो जाता है कि जब हमारे कपड़ों पर किसी चीज, जैसे किसी चीज का नहीं, जैसे सब्जी का दाग ही लग जाता है दोस्तों, सब्जी का जब दाग लग जाता है तो जब उसे हम जब धोते हैं, जब कपड़ा उसको सरफ से धोते हैं दोस्तों, तो उसका जो रंग है, सॉरी जो सब्जी होता है, सब्जी में जो मसाला उसमें डाला होता है तो एक तो हल्दी उल्दी भी डाला होता है, तो हल्दी जब डाला होता है तो वो मतलब गिरता है कपड़ा पर तो पीला हो जाता है। लेकिन वही पीला को हम अगर साबुन से दोस्तों अगर साफ करेंगे तो उसका जो रंग है ना लाल हो जाएगा या भूरा हो जाएगा, इस टाइप से हो जाती है। लेकिन दोस्तों अगर उसे पानी में पूरा खंगार देंगे ना तो फिर से वह क्या हो जाएगा, वह फिर अपने ही अवस्था में आ जाएगा, फिर से वह पीला ही हो जाता है। इतना तो आया दोस्तों कि हल्दी भी एक क्या है, सूचक है। हल्दी भी एक क्या है, सूचक है। इसके जरिए भी बता सकते हैं कि अम्ल है या क्षारक है। ओके, तो फ्रेंड्स अब देख लेते हैं आपको अड़हुल फूल समझ रहे हैं। अड़हुल फूल भी एक आपका एक सूचक ही है, अड़हुल फूल भी एक सूचक ही है। उसके जरिए भी बता सकते हैं हम कि कोई पदार्थ अम्ल है या क्षारक है, समझे। तो आपने अभी भी पढ़ा हल्दी जो होता है ये क्या है, प्राकृतिक सूचक है। लिटमस पत्र भी क्या है, एक प्राकृतिक सूचक है, पढ़ा। और अभी हमने पढ़ा ये जो होता है ना अड़हुल फूल, ये भी होता है आपको प्राकृतिक सूचक होता है। जी हाँ होता है दोस्तों। और भी सारे फूल होते हैं जो प्राकृतिक होते हैं, दोस्तों हल्दी का आपका रंजक कैसा होता है? तो हल्दी का दोस्तों आपको पीला ही होता है ना, जो बताया था हल्दी का रंग तो पीला होता है, समझे दोस्त। तो दोस्त अब और इसको अगर हम क्षार में डुबा देंगे ना दोस्त, अगर क्षार में डुबा देंगे हम, अगर क्या क्या बोलते हैं, लाल पीला ये होता है दोस्तों, तो ये क्षार में अगर मिला देंगे ना हम, तो उसका जो रंग है ना लाल हो जाता है। तो इसी प्रकार लाल पत्ता गोभी समझ रहे हैं, लाल पत्ता गोभी वो भी एक क्या है, प्राकृतिक सूचक है, समझे। और इसका मतलब लाल रंग का मतलब इसका होता है विलयन, इसका जो विलयन होता है ना वो लाल रंग का होता है, ये भी एक प्राकृतिक सूचक है। इंग्लिश में बात करें तो नेचुरल इंडिकेटर्स, ठीक है। इतना तो आया आपको। तो देख लेते हैं और भी सारे फूल हैं जो कि, और हाँ दोस्तों <clears throat> और हम इसमें भी जान लेते हैं कि ये जो लिटमस, जो लाल पत्ता का गोभी का जो विलयन है, उसमें अगर हम <clears throat> अगर उसमें हम दोस्तों अगर अम्ल डालेंगे तो क्या होगा दोस्तों। अम्ल डालेंगे तो आपको क्या हो जाएगा, जो आपको विलयन था उसका जो रंग है ना लाल हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों अगर वही क्षार डालेंगे हम तो आपका जो रंग है ना उसका वो बदल जाएगा। थोड़ी सी जो मेरी जो आवाज़ है ना फंस रही है, <clears throat> थोड़ी सी फंस रही है, दिक्कत हो रही है। तो इतना तो आपको आया कि जो, जो हमने अभी निकाला विलयन उसमें अगर अम्ल डालेंगे तो लाल ही रहता है, लेकिन अगर हम क्षार डालें तो वो हरा ही हो जाता है। तो दोस्तों इसी प्रकार आपको होते हैं कुछ फूलें, बहुत सारे फूल होते हैं और फूल भी मतलब बहुत मतलब तीन चार तरह के और भी फूल होते हैं, जैसे पेटूनिया हो गया और आपको जेरेनियम हो गया और हाई हाइड्रेंजिया, ये सब इस टाइप के फूल होते हैं जो कि मतलब वो भी एक क्या है, सूचक ही है, समझे। तो हाइड्रेंजिया ये सब जो फूल होते हैं ना ये भी सूचक होते हैं, जो कि मतलब बताते हैं कि अम्ल है या क्षारक है, उससे भी पता लगाया जा सकता है कि उसमें अम्ल है या क्षारक है। तो फ्रेंड्स अब देख लेते हैं हम।
तो दोस्तों अब हम देखेंगे कि संस संश्लेषित suchak kya hota Hai, यानी बात करें तो कृत्रिम suchak kya hota Hai. तो दोस्तों मनुष्य द्वारा बनाया गया सूचक होता है आपको संश्लेषित सूचक। ओके दोस्त, संश्लेषित सूचक जो होता है मनुष्य द्वारा बनाया गया होता है, ठीक है। यानी इसका परिभाषा बात करें तो हो जाएगा इसका परिभाषा वे सूचक जो रासायनिक प्रतिक्रियाओं द्वारा बनाया जाता है क्या या प्राप्त किया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको संश्लेषित सूचक का परिभाषा समझ में आया दोस्तों। पहला तो होता है दोस्तों आपको पहला आपको होता है मिथाइल ऑरेंज और दोस्त दोस्तों होता है दूसरा फी
तो फिनोल फथेलिन इस टाइप की होती हैं। दूसरा क्या होता है, फिनोल फथेलिन इस टाइप के आपको होते हैं सूचक। मिथाइल ऑरेंज जो होता है वह नारंगी कलर का होता है।
समझे दोस्तों? तो ये सब सूचक होते हैं।
क्या होता है? नारंगी कलर का। अगर उस पर दोस्तों अम्ल डाल दें तो उसका जो रंग होना होता है वह लाल हो जाता है। अगर दोस्तों उस पर क्षारक डाल दें तो उसका रंग क्या हो जाता है? अगर हम उस पर क्षारक डाल दें तो क्या होगा? अगर आपके पास उत्तर है तो बताइए, और नहीं है तो दोस्तों आपको होता है क्या, पीला कर देता है उसका रंग। ओके, और दोस्तों आगे देख लेते हैं हम। पहला तो मिथाइल ऑरेंज था, ठीक है, पहला क्या था? मिथाइल ऑरेंज था। और दूसरा था दूसरा था दोस्तों फिनोल फथेलिन था सूचक। इसका जो रंग होता है ना बेरंग होता है, कोई रंग ही नहीं होता है, मतलब बेरंग होता है, ठीक है। और दोस्तों इसमें अगर हम अगर अम्ल डाल देना तो इसका रंग कुछ कुछ पते ही नहीं चलेगा कि क्या है, जैसा है वैसा ही रह जाएगा, बेरंग। और दोस्तों वही अगर हम क्षार डाल दें, अगर वही हम क्षार डाल दें दोस्त, तो उसका जो रंग है ना आपको गुलाबी टाइप के हो जाता है, समझे? उसका रंग क्या हो जाता है? गुलाबी टाइप का हो जाता है, समझे दोस्त? तो अब देख लेते हैं दोस्तों तीसरा गंधीय suchak kya hota Hai. तो गंधीय सूचक का सूत्र हो जाएगा, अथी परिभाषा हो जाएगा, वे पदार्थ जिनकी गंध अम्लीय और क्षारीय माध्यम से बदलती है उन्हें हम गंधीय सूचक कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, वे पदार्थ जिनकी गंध अम्लीय और क्षारीय माध्यम से बदलती है वे होते हैं आपको क्या, गंधीय सूचक। जैसे प्याज, और प्याज के साथ साथ होता है दोस्तों वेलीना, इस टाइप के होती है आपको सूचक। और प्याज क्या होता है दोस्तों, प्याज में अगर हम, प्याज एक ऐसा सूचक होता है जिसमें गंध, समझ रहे, गंध जो होता है ना उसका मतलब उसमें अगर हम कुछ भी अगर क्षार डालेंगे ना तो उसका गंध जो है मतलब निकलेगा ही नहीं, गंध मतलब बंद हो जाएगा, समझे? क्षार डालेंगे तो उसमें क्या हो जाएगा, गंध बंद हो जाएगा, और अम्ल डालेंगे तो समझ ही रहे हैं क्या होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, और न समझ में आया हो ना तो दोस्तों डिसलाइक कीजिएगा, और मेरे को कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये पार्ट नहीं आया समझ में। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।